हाय फ्रेंड्स, ULTIMATE GYAN में आपका स्वागत है। और आज हम बात करेंगे भगवान श्री कृष्ण और राधा के बीच हुई एक ऐसी वार्तालाप जिसमें राधा भगवान श्री कृष्ण को ऐसी ऐसी बातें कहती हैं कि उनका हृदय गदगद हो उठता है। एक बार की बात है जब राधा और श्री कृष्ण स्वर्ग में विचरण कर रहे थे, तभी दोनों अचानक एक दूसरे के सामने आ जाते हैं। कृष्ण राधा को देखकर कुछ पल के लिए विचलित हो जाते हैं, किंतु राधा उन्हें देखकर मुस्कुरा देती है और कहती है, कैसे हो द्वारकाधीश। जो राधा भगवान कृष्ण को कान्हा कान्हा कहकर बुलाया करती थी, उनके मुख से द्वारकाधीश कहना कृष्ण के हृदय को घायल कर गई। फिर भी कृष्ण अपने आप को संभालते हुए राधा से बोले, तुम तो कान्हा कान्हा कहकर बुलाती थी, मैं आज भी तुम्हारे लिए वही कान्हा हूँ, तुम तो मुझे द्वारकाधीश न कहो। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, सच कहूँ राधा, जब भी तुम्हारी याद आती थी मेरी आंखें आंसुओं से भर आती थी। तभी राधा बोल उठती है, मेरे साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, ना तो मुझे तुम्हारी याद आई और ना ही कोई आंसू बहा, क्योंकि मैं तुम्हें भूली ही कहाँ थी जो तुम्हें याद करती। फिर क्या था, राधा अपने शब्दों में तीव्रता लाते हुए कृष्ण को क्या-क्या बातें कहती है, आइए जानते हैं। राधा कहती है, हे द्वारकाधीश, प्रेम से अलग होकर तुमने क्या-क्या खोया है, आओ मैं तुम्हें इनका आईना दिखाती हूँ। क्या तुमने कभी सोचा है कि इस तरक्की में तुम कितना पिछड़ गए हो? यमुना के मीठे पानी से जीवन की शुरुआत की और समुद्र के खारे पानी तक पहुंच गए। एक उंगली पर चलने वाले सुदर्शन चक्र पर भरोसा कर लिया और दसों उंगली पर चलने वाले बांसुरी को भूल गए। अगर तुम कान्हा होते तो तुम सुदामा के घर जाते, सुदामा तुम्हारे घर नहीं आते। युद्ध में और प्रेम में यही तो फर्क होता है। युद्ध में आप दूसरों को हराकर जीतते हैं और प्रेम में हम खुद हारकर भी जीत जाते हैं। प्रेम में डूबा आदमी दुखी तो रह सकता है, किंतु किसी को दुख नहीं देता। आप तो बहुत सी कलाओं के स्वामी हो, गीता जैसे ग्रंथ के दाता हो, आपने ये निर्णय कैसे लिया? अपनी पूरी सेना कौरवों को सौंप दी और अपने आप को पांडवों के साथ कर लिया। सेना तो आपकी प्रजा थी, राजा तो पालक होता है, उनका रक्षक होता है। आप जैसा महान ज्ञानी उस रथ को चला रहा था जिस रथ पर अर्जुन बैठा था, और आप ही की प्रजा को मार रहा था। अपनी ही प्रजा को मरते देख आप में करुणा नहीं जागी? ऐसा क्यों द्वारकाधीश? क्योंकि आप प्रेम से शून्य हो चुके थे।
आज धरती पर जाकर देखो, अपनी द्वारकाधीश वाली छवि को ढूंढते रह जाओगे। हर घर, हर मंदिर में मेरे ही साथ खड़े नजर आओगे। आज भी मैं मानती हूँ कि लोग आपकी लिखी गीता के ज्ञान की बात करते हैं, उसके महत्व की बात करते हैं, परंतु धरती के लोग युद्ध वाले द्वारकाधीश की नहीं, प्रेम वाले कान्हा की भरोसा करते हैं। और गीता में कहीं मेरा नाम भी नहीं है, लेकिन गीता के समापन पर लोग राधे राधे कहते हैं। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको ये भगवान श्री कृष्ण और राधा के बीच ये प्रसंग, ये कहानी? आप हमें अपने कमेंट्स ज़रूर दें and please subscribe to our channel. Thanks.